बिस्मिल्ला रह्मार्रहीम यह लेक्च्चर इंट्रनेस्ट्मिल लेशन के टॉपिक सिवल वार के उपकर है यह टॉपिक जो है वो कई aspects को cover करेगा यह कई subject को cover करेगा जिसमें पाकिस्तान fair भी हो सकता है क्रेटर फेल भी हो सकता है और USA हिस्ट्री भी हो सकता है क्योंकि उसमें सिवल वार का टॉपिक भी है तो मैंने इसको जो है वो वेरियस सेक्शन में डिवाइड किया है जैसे के सबसे पहले डैफिनेशन और उसके बाद जो है वो इसके काजिस क्या होते हैं फिर इसका इफेक्ट किदर किदर हो सकता है और इससे बचा कैसे जा सकता है या इसकी मिटिकेशन कैसे हो सकती है उसके इलावा मैं इकताम पर जो है वो एक अडिशनल इंफरमेशन देना चाहूंगा वो हज़रत अली के हवाले से होगी वो मैथमेटिक्स की एक इन्वेंशन है तो वो भी मैं आपको साथ दूँगा वो टॉपिक से हटके होगी ताके वो इसलिए है कि हमें जो है हमारे असलाफ के बारे में पता चले कि उनका थिंकिंग लेवल और वो कितने बड़े प्रॉब्लम सॉल परते हैं तो सबसे पहले जो हम सिवल वार से पहले हम वार की डेफिनेशन देखते हैं कि वार की डेफिनेशन क्या होती है इसकी दो definition वार की की जाती है एक definition इसकी यह होती है जो कि हमारे general लोग करते है आम तोर पर वो कहते हैं कि arm conflict between two or more government or state यनि दो या दो government के दरमें ये दो रियास्तों के दरमें जो मुसलला जग हो उसको आप war कह सकते हैं यानि arm conflict मुसल्ला लोग ते अब साथ हो दूसरी इसकी जन एक बड़े मशूर Prussian military strategist है उनका नाम है जी Karl Von Klaus Witts वो इसको कैसे देखते हैं उन्होंने अपनी किताब में Michael Walzer उनकी एक book का नाम है सन 2000 में उनने देखी है उसमें वो कहते हैं कि an act of violence intended to compel our opponent to fulfill our will यानि आप जो है वो अपनी हरीफ को पर अपनी विल को implement करने के लिए अपनी रजामंदी को implement करने के लिए जो तशद्दुत इख्तियार करते हैं उसको जो है वो आप war कह सकते हैं अब civil war थोड़ा सा इस से जरा मुख्तलिफ है civil का basically मतलब होता है majority यानि अवाम हमारी आम राय उसमें अब हम इसको देखते हैं कि इसकी definition उन्होंने कैसे बियान की है वो कहते हैं कि आपके जो मुलक है ना इसी के अंदर वेरियस सेक्शन के अंदर जो है वो जंग्च का छिड़ जाना ठीका जी उसको जो हम civil war करते हैं तो इसकी definition जो है उनकी जो किताब से ले गई है वो यह है कि war between different parts parts या faction within the same nation is called civil war ठीक है जी यानि आपकी कौम के अंदर जो है वो मुख्तलिफ section के अंदर वो वार चिड़ जाए आप उसको civil war कह सकते हैं नेशन क्या होती है नेशन कैसे बनती है मैं वो आपके साथ discuss करता हूँ नेशन जो है वो basically इसकी definition ये है कि common जो हो attribute हो मुख्तलिफ लोगों के अंदर और वो ये तहिया करें कि वो मुस्तक्बिल में इकटे रहें हम उसको nation कहते हैं या वो कौम बन सकती है वो religion की base पर हो सकती है वो language की base पर हो सकती है वो culture की base पर हो सकती है वो geographic की base पर हो सकती है and many others लेकर ये तो civil war की definition होगी थी अब हम इसकी काजिस देखते हैं कि civil war कैसे कैसे हो सकती है सबसे पहले इसकी वज़ा जो है वो है economic policies एकॉनमिक policies क्या है यानि आप जो है वो wage यानि उजरत में, job में, pay scale में discrimination कर रहे हैं ठीक है जी एक तो इसकी ये वजुहात बन जाएगी तो लोग खड़े हो जाएंगे ऐसे उसके बाद political policies हैं, political policies की मैं आपको मौझूदा मिसाल पाकिस्तान की electoral reform से देता हूँ कराची के लोग कहते हैं कि अबादी की बन्याद पर seat ना reserve की जाएं, बलके voters की बन्याद पर reserve की जाएं यानि अगर किसी मुल्क में जितने ज्यादा जितनी स्टेट के अंदर या सिटी के अंदर या डिविजन के अंदर प्रोविंस के अंदर जितने वोटर हैं ना यानि डालने वोट डालने वाले उनकी बन्याद पर जो है वो आप seat reserve करें, यह जो है वो political एक difference चल रहा है, पं government issue की मैं मिसाल आपको बरुचिस्तान से देता हूँ, बरुचिस्तान में पैसा भी center government खर्चती है, लेकिन वहां के सरदार कभाई उसको खा जाते हैं, हवाम तक ही नहीं पहुंचने देरें, फिर वो लोग क्या करते हैं, civil war करेंगे, इदारों को खिलाफ जंग करेंगे, फ पर जो है वो बैटन और स्टिक चार्ज करेंगे लोगों को, ठीक है जी, और उसके अलावा इसकी एक और मिसाल है, development की, यह है कि हमारे जो low areas है, वहां पर government development नहीं करती, शहरों को मजीद expand कर रही है, जो दूसरे चोटे शहर है, उन पर पैसा नहीं खर्च करती, इससे जो ह जो है वो constitution के अंदर disparity, constitution के अंदर disparity की मैं मौझूदा मिसाल आपको फाटा से दूँगा, यानि अगर कोई भी शक्स चारों प्रोविंसिस में पाकिस्तान में से अगर कोई शक्स पकड़ा जाता है, तो उसको वकील का भी हख है, दलील का भी हख है, अपील का भी हख है, या जो है वो हातियार उठाना शुरू कर देंगे वो, अच्छा, अब जो है वो अमरीका के एक साहिब है, उनका नाहम है Thomas Hub, उन्होंने जो है वो civil war को American civil war में किस तरह डिफाइन किया, American civil war जो अपने अरूज पर थी, वो 1861 से लेकर 1865 तर थी, तो अब इसमें जो है उसकी वजहात उन्हें तीन बताई, उन्होंने का जी के पावर का इशू, रिलीजियन का इशू, मनी का इशू, इन्होंने इस तीन चीज़ों का बताया, यानि दॉल्ट वल्ड, अमरीका के अंदर एक और भी बड़ी चीज़ चल रही थी, वो जो के उन्होंने आगे चलकर इसक पनाक और लोगों की exploitation करते हैं तो जिसकी वजुवात की बिना पर अमरीका में civil war चली और भी बहुत सारी जगा पर इसकी में मौझूदा कई मिसालें आगे चल कर भी दूँगा अब इसके इलावा जो है वो international international यह जो है फो si bout civil war को जनम जनम देती हैं अब सीरिया है दुनिया के बड़े बड़ी जो पावर है दुनिया की उनके मसाइल है राशा के मसाइल है अमेरिका के यहां पर मसाइल भी है और अल्व एक यहां पर इनके है तो यह क्या करते हैं कि अपने मफाद हासिल करने के लिए यहां पर आर्टिफिशल जो है वो बहरान पैदा करते हैं क्राइसिस पैदा करते हैं और मुलक के अंदर मसाइल खड़ा करना शुरू कर देते हैं यह अब वो कैसे हो सकते हैं वो टेरोरिजम के जरी हो सकती है वो जो है वो किसी चीज की शॉर्टेज कर देना वहां पर ठीक है जी और लोगों को जो है वो फंडिंग करना जो लोग अजादी की तहरीके चला रहे हैं इस तरह करके जो है वो अपने सकती है उसके इलावा सोशल मीडिया का प्रापर गेंडा सोशल मीडिया बार बार एक चीज को उठाय जा रहा है उस से क्या होता है कि जनाब लोग बाहराना शुरू हो जाते हैं ठीक है जी और वह अपने हकोग की ढमांड करना शुरू करते हैं यह चीज़ है उसके बाद जो है वो fall shortage of यानि कमी हो जाना food की water की energy की इन चीजों की कमी हो जाना यानि लोगों को बुनियादी हकुग से महरूम कर देना मैं इसकी एक fundamental और एक बड़ी decent example मैं आपको या योगो-सलाविया से देना चाहूंगा योगो-सलाविया वो मुल्क था जो के बड़ी speed से तरकी कर रहा था हर चीज़ में बहुत वह वैल्ट है अब जनाब उनके जो आना वह आई एमफ ने का कि आप करजा लेने उन्होंने कहा जी कि हमें जरूरती नहीं यह उन्होंने का नहीं आपकी social development में थोड़ी सी कमी है अगर आप चाहें तो ले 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 उन्होंने का जी दे दें करजा उन्होंने करजा ले लिया अब उन्होंने जिस वक्त करजा लिया वो मुलक के अंदर ऐसा बहुरान उनकी policy से आया वो मुलक छे साल के अंदर जो है वो चार टुक्डों से प पर आगे अलाद अलाद रहस्ते मन गई ठीक है जी उसके बाद जो है अब इसके पॉजिटिव अक्सपेक्ट क्या है इससे जो है वो freedom भी मिलती है अगर हम ब्रिटिश को देखें जिससे जैसे उन्होंने exploit किया ब्रिटिश ने इसको सब कॉंटिनन्ट को तो वहां से जो है वो पाकिस्ताने लादा हुआ और उदर से इंडिया लादा हुआ यानि अजादी मिली अगर आपको हमें अगर वो सही तरीके से जो है हमारे right provide करते रहते हमारी legislation के अंदर और यानि हम कंट्री को स्टेट को गवर्न करने में हमारी involvement होती तो शायद जो है वो यह ना बनते दोने इंडिया और पाकिस्तान जो है लादाना होते हैं भी कठे रह रहे होते हैं उसके बाद जो है वो social injustice लोगों के साथ जो है वो इनसाफ ना हो रहा हो लोग तो भी जो है वो रोड पर आ आ जाते हैं और अपने हकूप की डिमांड करने लगते हैं और इतारों के पड़ाई और जिद्धोजहद शुरू कर देते हैं तो इस सारे को पढ़ने से हमें ये बात पता चली कि यानि कि आपकी रियासत के अंदर रहते हुए जब इनसान को मैजोरिटी को जब बुनियादी जरूरियात ना मिल रही हो रिगा जी उसका मैजोरिटी लेवल पर इस एक और चीज़ सीरिया की मिसाल दी ठीका जी तो पाकिस्तान में भी इसी तरह ही इंटरनेशनल इवाल्मेंट हो रही है बुलोजिस्तान के अंदर ठीका जी वह अजादी की तहरी चिला रहे हैं तो यह सारे इसके काजिस थे अब हम इसके रिजल्ट देखते हैं यह इसकी हैं कि इसके फेक्ट किदर किदर हो सकते हैं अगर ऐसा होता है तो हमें इसके क्या क्या लॉसिस हो सकते हैं यह हमें इसको क्या क्या हम फ्यूचर में इसके नताइज सामने देख सकते हैं अगर हमारे मुल्क में ऐसा होता है तो हमारा यह कहां कहां इफेक्ट कर सकता है सबसे के नक्षे से खतम हो जाता है जैसे कि मैंने आपको योगोसलाविया की मिसाल दी योगोसलाविया से कई मुलक निकलाएं एक तुब आलकनाजेशन यह हो गई अगर लेट स्पोस्थ पाकिस्तान के अंदर जो है वो सिवल वार्ड शड़ जाती है तो पाकिस्तान के फॉर पीस की किसम यह है कि आपको मुलक तो नहीं तूटता ठीका जी लेकिन आपको कंट्रोल जो है वो डायरेक्ट पायर्ड से फॉरं कंट्रीज कर रही होती है मैं इसकी मिसाल आपको इराक से देना चाहूंगा कि इराक में जब सिवल वार्ड शिड़ गई खाना जंगी शुरू हो लेगा या इडिया अपने आपको बहुत पावर समझता है वो कंट्रोल कर सकता है यह लेट स्पोस मैं एक एक्जामपल दे रहा हूं तो उसके इलावा जो है वो फिर मुलक में क्या रुकसान हो सकता है मैजोरिटी लेवल पे मैसेकर हो सकता है यानि कतल उगारत हो सकती है तेसरी इसकी चीज है कि डिस्ट्रक्शन औफ रिसूर्स जण के दौरान जो है वो अगर यह जग शिटी है तो मुलक के रिसूर्स तबाव हो सकते है मैसकि जो है वो आपको एक मिसाल जो है वो पाकिस्थान की पॉलितिकल लीडर जो ए büy नजियर बेनजीन पॉत्तों जब वो शहीद हुई या जो है वो उनको कतल किया गया तो पूरे मुल्क में जो है वो स्पेशली इस तारे सिंध वाली साइड पर ये मसला शुरू हो गया जी इसका कतल वारत का और रिसोर्सिस को डिस्ट्रॉय करने का यानि उन्होंने रेल के डबों को आग लगाई ठीक है जी और भी बहुत सारी जवार वो तबाही की जिसे मुलाका बहुत जादा नुक्सान हुआ तो ये इससे जो है न वो आपके डिस्ट्रॉक्शन ऑफ रिसोर्सिस भी हो सकते हैं फिर environmental degradation होती है जिसक जग वगारा चेरी होली है लोग क्या करेंगे जनाब आपके environment को तबाह करेंगे आपकी forestry को और और बहुत सारी चीज़ है जिनका तालुक environment से है उसको तबाह करेंगे आपकी society को खराब करेंगे उसके बाद जो है वो एक और चीज़ है वो यह है कि हमारा जो military है हमारी military power होती है वो जिस वकत इसको control करने की कोशिश करती है तो उससे भी आपको effect एक देखने को मिलता है वो effect है आपके मुलक के अंदर जो है वो बगावत की फिजा जनम लेती है ठीक है जी यनि अवाम का इदारों के उपर से इतमाद का हट जाना ठीक है जी मजीद resources का जो है वो तबाह होन यह भी एक military का effect है इसके पर अब हम इसकी mitigation कैसे कर सकते हैं इसको कम कैसे कर सकते हैं हमें चाहिए कि सबसे पहले तो हम social justice प्रवाइड करें लोगों इंसाफ प्रवाइड करें दूसरी बात यह है कि welfare के प्रोग्राम लाच किया जाए वो education में भी हो सकते हैं वो health में भी हो सक सकते हैं और सबसे एहम चीज़ जो के कार्लबॉर्न क्लास्विट कहता है वो कहते हैं कि हमेशा civil war को peace के जरीए solve किया जा सकते हैं फिर वो कहते हैं कि गयर मुल्की अफराद का मुल्क में दाखला ममूद किया जाए या international involvement को कम किया जाए ठीक है जिए उन्होंने इसकी mitigation बत constitution में जब्दिली ले आए तो काफी हद तक आप जो है वो civil war को control कर सकते हैं उसके इलावा उन्हीं का जो है वो कहना सोप्रिटीज का वो कहते हैं कि अगर चद लोगों ने या ओलिग्यार्क की हैं या डिक्केटर ने मुल्क को समभाला हुए आप उसको change कर दें democratic way तो यह ज traditional information दोंगा वो यह हजरत अली की information थी वो information यह है कि एक जवाने में हजरत अली के दोर में जो है वो एक यहुदी था उसने जो है वो एक जायदाद छोड़ी तो उसने अपनी जायदाद में वसीहत की कि मेरी बेटे को एक बड़ा दो मेरी बेटी को एक बड़ा तीम और मेरी बीवी को एक बटा नो हिस्सा मिलना चाहिए लेकिन उसने घोड़े जो है वो सतना छोड़े उसने कहा कि हर किसी को पूरा पूरा घोड़ा मिलना चाहिए तकसीम ना हो यादा अदा गोड़ा ना किसी के अपर जाए किसी के पास जाए तो पूरा जाए तो अब जो है वो अगर दो पे तक्सीम करते थे तो भी सतरा तक्सीम नहीं होता था तीन पे करते थे तो भी नहीं तक्सीम होता था नौ पे करते थे तो भी नहीं होता मामला जो है वो हज़रत अली के अदालत में किया हज़रत अली ने कहा मैं इस मसले को सॉल्फ कर देता हूं तो हज़रत अली ने जो है वो कहा एक गोड़ा मेरे बैतलमाल से लिया गोड़ा बैतलमाल से लाया गया तो गोड़े अठारा हो गए तो जिस वकत गोड़े अठारा होगे तो आपने दो पे तक्सीम किया तो नो बन गया तीन पे तक्सीम किया तो छे बना और जब नो पे तक्सीम किया तो दो बन गया अब जिस वकत इन सब को जमा किया गया तो वो 17 बना जवाब में दुनिया हैरान होई लोग वहां पर कड़ develop हुआ था कि आप जो है वो अपनी मर्जी से add भी कर सकते हैं अगर एक तरह आप add कर दे दूसरी तरह सब्ट्रेक्ट कर दे तो equation के ओपर फरक कोई नहीं पड़ेगा हमारा जो है वो answer निकलाएगा तो इसकी सबसे पहली जो पुनियाद रखी थी वो हजरत अली ने रखी थी math के अंदर जो है वो आप ये equation के अंदर ये फिनोमिना कर सकते हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया इसको सुनने का अल्ला हाफिस